दोस्तों आपका स्वागत है एक और नई वीडियो में। TDR का फुल फॉर्म है Ticket Deposit Receipt. इसका use Ticket Cancellation के लिए किया जाता है। मतलब यदि आपने कहीं पर जाने के लिए ट्रेन का टिकट बुक कराया है लेकिन ट्रेन के देरी से होने पर या किसी और कारण से आप अपनी यात्रा को cancel करना चाहते हैं तो आप अपने टिकट के पैसे वापस लेने के लिए TDR file कर सकते हैं। आप रेलवे की वेबसाइट आईआरसीटीसी पर जाकर ऑनलाइन अपना TDR file कर सकते हैं। TDR को निर्धारित प्रस्थान के तीन घंटे के भीतर भरा जा सकता है और आपकी धनराशि वापस आने में लगभग नब्बे दिन का टाइम लग सकता है। TDR file करते समय आपको कोई vaild reason देना होता है जिसके कारण आप अपनी यात्रा को cancel कर रहे हैं। इसके लिए भी कुछ शर्तें होती है, जैसे कि बाढ़ या किसी अन्य घटना के कारण ट्रेन रद्द हो गई हो, ट्रेन तीन घंटे से अधिक देरी से चल रही हो, ट्रेन में एसी फेल हो, आपसे जो किराया लिया गया है आपको लगता है कि उसमें ज़्यादा अंतर है, आपसे ज़्यादा पैसे लिए गए हैं, टी ने गलत तरीके से आपसे ज़्यादा पैसे वसूले हो, या यात्रा के दौरान किसी बीमारी के कारण आपको बीच में उतरना पड़ा तो बाकी बची यात्रा के लिए आप TDR file कर सकते हैं। तो ये कुछ Condition थी जिनके अंतर्गत आप अपना TDR file कर सकते हैं। बैंकिंग सेक्टर में TDR का full form term deposit receipt होता है। यह एक ऐसा खाता होता है जिसमें कुछ धनराशि को एक निश्चित अवधि के लिए जमा रखा जाता है। इसे कभी-कभी फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम के रूप में भी जाना जाता है। अन्य प्रकार के जमा खातों की तुलना में TDR में बैंक ज़्यादा ब्याज दर प्रदान करता है। है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि हम जो भी GK से रिलेटेड नई वीडियो लाएंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे।